इसलिए आज हम लोग एक ऐसे प्रोडक्ट जिसका नाम है लैक्टोनिक ग्रेनुअल्स के बारे में जानेंगे, जिसके थ्रू की बच्चे के माँ का मिल्क सप्लाई को बढ़ाया जा सकता है। बहुत से वजह होता है, जैसे कि अगर किसी महिला का छोटा बच्चा है और उसका मिल्क बच्चे के लिए पूरा नहीं हो पा रहा है तो वो परेशान हो जाती हैं और कुछ भी ट्राई करने से अगर मिल्क सप्लाई पूरा नहीं हो पा रहा है तो ऐसे कंडीशन में आप लोग इस लैक्टोनिक ग्रेनुअल्स पाउडर का यूज कर सकते हैं। इससे गारंटी है कि महिला का नेचुरल मिल्क सप्लाई प्रॉपर होने लगेगा। सभी लेडी डॉक्टर द्वारा भी इस लैक्टोनिक ग्रेनुअल्स पाउडर का इस्तेमाल करने की सलाह दिया जाता है जब कभी कि किसी महिला के साथ ऐसा प्रॉब्लम होता है। तो ये एक काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है उन मदर के लिए जिनको कि ऐसा कंडीशन फेस करना पड़ता है, उसके लिए ये बिल्कुल एक वरदान की तरह काम करता है, क्योंकि ये एक ऐसा प्रॉब्लम है जो कि स्टार्टिंग में अगर ध्यान नहीं दिया जाए तो धीरे-धीरे और बढ़ जाता है। अगर माँ का दूध प्रॉपर बच्चे को नहीं मिलता है तो धीरे-धीरे बच्चा कमज़ोर होने लगता है और बच्चा का वज़न भी घटने लगता है। साथ ही साथ बच्चे के अंदर बीमारी से लड़ने का क्षमता जो है वो भी कम हो जाता है। तो इसलिए आज हम लोग इस video में लैक्टोनिक ग्रेनुअल्स के बारे में पूरी डिटेल से जानेंगे, क्योंकि ये ऐसा प्रोडक्ट है जो कि मदर के मिल्क के सप्लाई को पूरी तरह से बढ़ाता है और वो भी आसानी से। इसको कैसे इस्तेमाल किया जाता है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं है, कब तक इस प्रोडक्ट को यूज किया जा सकता है, इस video में आज हम लोग सारा कुछ जानेंगे। तो सबसे पहले लैक्टोनिक ग्रेनुअल्स जो है वो एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल्स द्वारा बनाया गया एक प्रोडक्ट है जो कि बिल्कुल आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है। इसके अंदर शतावरी, मूल, सोवा सीड, सफ़ेद जीरा के साथ साथ और भी बहुत से आयुर्वेदिक तत्व इसमें मिला हुआ है जो कि मिल्क को बढ़ाने के लिए काफ़ी असरदायक होता है। बहुत से मदर ये सोचती हैं कि बेबी छोटा है इसलिए वो खुद कोई प्रोडक्ट यूज करने से पहले बहुत डरती हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि बिल्कुल आयुर्वेदिक है, इसका कोई वैसा साइड इफ़ेक्ट है भी नहीं और इस लैक्टोनिक ग्रेनुअल्स को इसी टाइम के लिए ही बनाया गया है ताकि बच्चे को अपना माँ का दूध प्रॉपर मिले। इसको कोई भी मदर्स बिल्कुल यूज कर सकते हैं, इसका कोई किसी तरह का साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। साथ ही साथ इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। अब हम लोग बात करते हैं कि इसका यूज कैसे किया जाता है। तो सिंपली इसको एक गिलास दूध में दो चम्मच इस पाउडर को मिला करके सुबह भी और इसी तरह से शाम को भी लिया जाता है, जिससे कि कुछ ही दिनों में मदर्स का मिल्क सप्लाई जो है काफ़ी बढ़ जाता है और बच्चे के लिए अलग से किसी प्रकार का कोई फार्मूला मिल्क लेने का ज़रूरत नहीं पड़ता है।
लैक्टोनिक ग्रेनुअल्स को ज़रूरत के हिसाब से दो महीना से लेकर के छः महीना तक यूज किया जा सकता है। अगर किसी का मिल्क सप्लाई पहले ही नॉर्मल हो जाए तो इसको पहले भी छोड़ा जा सकता है, ज़रूरत के हिसाब से इसको लिया जाता है। लेकिन ये नहीं कि आप इसको अगर लगातार चार महीना या छः महीना ले लिए तो कोई दिक्कत है, ऐसा कुछ भी नहीं। इसको आप बिल्कुल छः महीना तक भी लगातार ले सकते हैं। इसका कोई फिक्स डोज नहीं है कि इतना ही दिन तक लेना होता है। सो किसी मदर के साथ ऐसा प्रॉब्लम है और वो अगर रहा है या वोमिटिंग हो जा रहा है या लूज मोशन हो जा रहा है तो ऐसे कंडीशन में उसको बंद करके आप इस लैक्टोनिक ग्रेनुअल्स का यूज कर सकते हैं। इससे नॉर्मली जो नेचुरल मिल्क सप्लाई है वो बढ़ जाता है, जिससे कि बाहर का दूध देने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। क्योंकि कोई भी मदर अगर इस लैक्टोनिक ग्रेनुअल्स का इस्तेमाल करेंगे तो उसका हंड्रेड परसेंट है कि मिल्क का जो सप्लाई है वो बढ़ जाएगा ही जाएगा। इसलिए अलग से फिर कोई फार्मूला मिल्क देने का ज़रूरत पड़ेगा ही नहीं। और ये तो आपको भी पता है कि माँ का दूध सर्वोत्तम होता है, इसलिए सबसे पहले कोशिश ये करना चाहिए कि बच्चे को माँ का दूध ही मिले, जो कि इस लैक्टोनिक ग्रेनुअल्स से पॉसिबल हो सकता है। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट मेडिकल से रिलेटेड जानकारी के साथ। लेकिन तब तक अगर आप लोग ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि मेडिकल से रिलेटेड जानकारी आपको मिलता रहे।